हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो मैं आपको बाल विकास CDP यानी कि आपका साइकोलॉजी का पोर्शन करवा रहा था, जो कि आपके आने वाले UP TET, C TET, DSSB, KVS और एनवीएस के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करवा रहा था, जिसमें मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करवा दिए थे बुद्धि से रिलेटेड। मैंने आपको बोला था हम सात से आठ इंपॉर्टेंट थ्योरी के बारे में बात करेंगे, जिसमें से मैंने आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट तीन थ्योरी जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट थी वो मैंने आपको पहले करवा दी थी, जैसे कि टू फैक्टर थ्योरी, दो तत्व का सिद्धांत, या फिर आपका थर्स्टन की थ्योरी होगी, ये मल्टी इंटेलिजेंस होगी। ये तीनों की तीनों थ्योरी मैंने आपको पहले करवा दी क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस पूछे ही पूछे जाते हैं। और बाकी थ्योरी मैंने आपको बोला था हम छोटे छोटे थ्योरीज हैं वो एक वीडियो में कवर करेंगे। तो हम आज जो कवर करेंगे छोटी छोटी चार वीडियोस कवर करेंगे, जहां से अधिकतर क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं यही पूछे जाते हैं कि इसका निर्माण किसने करा था। ओके, तो उन चारों थ्योरी के बारे में आज इस वीडियो में पूरा कवर कर देंगे, आपको चारों की चारी बची हुई थ्योरी कवर हो जाएगी। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो आज की अपनी पहली थ्योरी यानी कि चौथी थ्योरी कौन सी है, वो है एक कारक का सिद्धांत, या फिर इसको एक तत्व का सिद्धांत या एकल तत्व का सिद्धांत भी कहा जाता है, जिसको इंग्लिश में यूनिफैक्टर थ्योरी कहा जाता है, जो कि किसके द्वारा दिया गया था, तो वो दिया गया था बिनेट और रोस के द्वारा। ओके, नाम ध्यान रखिएगा, बिनेट और रोस के द्वारा। अगर आपसे पूछा जाए कि इसको आगे बढ़ाकर मशहूर किसने करा था, तो ध्यान रखिएगा इसको आगे ले जाकर मशहूर करा था बिनेट ने। दिया था सुझाव दोनों ने, बिनेट और रोस ने, लेकिन इसको आगे फ्यूचर में ले जाकर बिनेट ने मशहूर करा था, इसलिए ध्यान रखिएगा इसको नाम कि बिनेट के द्वारा मशहूर किया गया था। अब बिनेट क्या कहता था, तो बिनेट और रोस या उसके साथ साथ में स्टेन नाम का एक और साइकोलॉजिस्ट थे, ये आपके हमेशा जो माना जाता था इनके द्वारा, ये मानते थे कि जो बुद्धि होती है वो केवल क्या है, एक फैक्टर की है, एक एकल तत्व का सिद्धांत है, वो सिंगल होती है। ओके, जैसे कि शाब्दिक अर्थ में कि समान बुद्धि को विभाजित नहीं किया जा सकता, बुद्धि एक इकाई है जिसके द्वारा समस्त मानसिक क्रियाएं नियंत्रित होती हैं। ये कहा गया था इन तीनों का, बिनेट का, रोस का और स्टेन का, इन तीनों का यही मत था कि बुद्धि जो होती है वो एक कारक वाली होती है, एक इकाई वाली होती है। ओके, लेकिन जो आपका इंग्लिश में कहा जाए intelligence is a one unit, ये माना करते थे। लेकिन जैसे जैसे आप सभी को पता है कि जैसे जैसे आपकी थ्योरेटिकल पोर्शन आगे भविष्य की ओर गया, तो भविष्य के जो साइकोलॉजिस्ट थे उन्होंने इस मत को नहीं माना, और ना मानने के कारण ही आगे जाकर आपकी दो फैक्टर वाली थ्योरी यानी कि टू फैक्टर थ्योरी, दो तत्व का सिद्धांत स्पेयरमैन के द्वारा दिया गया था। ओके, इसलिए मैंने आपको बोला था हम पहले इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थ्योरी के बारे में बात करेंगे और फिर जो नॉर्मल थ्योरीज हैं उनके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले बुद्धि का जो आपका परीक्षण किया दिया गया था वो यही एकल तत्व का सिद्धांत दिया गया था। इसी को देखते हुए स्पेयरमैन ने टू फैक्टर थ्योरी बनाई थी, जो मैंने आपको बताई थी लास्ट से लास्ट वीडियो में। ओके, तो बस इतना ध्यान रखिएगा कि एक एक कारक का सिद्धांत या एकल तत्व का सिद्धांत जो दिया गया था वो बिनेट एंड रोस के द्वारा दिया गया था और बिनेट ने इसको मशहूर करा था। इनका मानना था कि जो बुद्धि होती है उनको विभाजित नहीं किया जा सकता, बुद्धि केवल एक इकाई वाली होती है। लेकिन आगे चलकर फ्यूचर साइकोलॉजिस्ट वालों ने सभी ने ये कहा कि अगर बुद्धि एक ही प्रकार की होती है तो कई बच्चे जो होते हैं, कई व्यक्ति जो होते हैं वो काफ़ी कामों में, काफ़ी फील्डों में अच्छे होते हैं। तो उनके अंदर जब एक ही बुद्धि है तो काफ़ी फील्डों में काफ़ी अच्छे कार्य कर लेते हैं। वो कैसे कर सकते हैं जब बुद्धि एक इकाई वाली होती है? इसलिए इसको क्रिटिसाइज करा था, अपवादित करा गया था। ओके, फिर आई थी आपकी टू फैक्टर थ्योरी, पढ़ा चुका हूँ। फिर उसके बाद में आपकी जो थ्योरी थी मल्टी इंटेलिजेंस एंड थर्स्टन की थ्योरी, वो भी पढ़ा चुका हूँ। उसी के साथ में आपका एक सिद्धांत दिया गया था बहुकारक सिद्धांत, जिसको इंग्लिश में मल्टी फैक्टर थ्योरी भी कहा जाता है। अब ये किसने दिया था? तो ये 1926 के आसपास थॉर्नडाइक के द्वारा दिया गया था। थॉर्नडाइक का कहने का मतलब था कि जो भी हम बुद्धि के द्वारा काम करते हैं वो एक दूसरे से कोरिलेट कराकर एक दूसरे की सहयोग की मदद से करते हैं। और थॉर्नडाइक ने कहा था कि जो बुद्धि होती है वो तीन प्रकार की होती है, थ्री टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस बताए थे। इसी का नाम रखा था थॉर्नडाइक ने मल्टी फैक्टर थ्योरी, बहुकारक सिद्धांत। ओके, कौन कौन सी होती है? तो पहला उसने बताया था मूर्त यानी कि क्रिएटिव, दूसरा अमूर्त यानी कि एब्स्ट्रैक्ट, और तीसरा सामाजिक यानी कि सोशल। इन्हीं तीनों को मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करता चलूंगा। पहले बात कर लेते हैं मूर्त यानी कि क्रिएटिव की। अब ये जो क्रिएटिव होगा ना, ये अगर किसी व्यक्ति के अंदर पाया जाएगा तो उसके हाथ, क्या बोल रखा है मैंने, उसका हाथ और मैकेनिकल वर्क जो आपके आपके टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके आप दोनों का एक साथ इस्तेमाल करते हो, उस प्रकार के व्यक्ति में ज़्यादातर ये पाई जाती है, जहाँ पर हाथ और यांत्रिक कार्य दोनों की दोनों चीज़ें मिल जाती हैं। अधिकतर ये जो देखने को मिलती है वो ड्राइवर में देखने को मिलेगी, क्योंकि ड्राइवर का हैंड का भी इस्तेमाल होता है और वो अपने मैकेनिकल चीज़ गाड़ियों का भी इस्तेमाल कर रहा होता है। ड्राइवर हो गए, रेसर हो गए, डांसर हो गए, उन्हीं के साथ साथ में हार्डवेयर इंजीनियर होते हैं, डेंटिस्ट होते हैं। इन प्रकार की जो बुद्धि होती है वो आपकी इन लोगों में अधिकतर देखने को मिलती है, जो कि हाथ और मैकेनिकल चीज़ दोनों का इस्तेमाल करके उपयोग में करते हैं। ओके, दूसरा बताया था अमूर्त यानी कि अब्स्ट्रैक्ट। अब अब्स्ट्रैक्ट आपको पता है जो चीज़ दिखाई नहीं देती, अमूर्त जो होती है उनको कहा जाता है। इसमें अधिकतर जो आप अपने दिमाग का इस्तेमाल करके यानी कि यूज ऑफ माइंड, मस्तिष्क का प्रयोग करके जो करते थे, उनमें अधिकतर ये बुद्धि देखने को मिलती थी। जैसे कि पोएट्स हो गए, क्योंकि नई नई कविता कहानियाँ लिखनी क्या होती है, वो अपने दिमाग की रचना होती है, आपके मस्तिष्क का इस्तेमाल होता है। तो पोएट हो गए, सिंगर्स हो गए, नई नई गाने लिखना, साइंटिस्ट हो गए, नई नई खोज करना, चार्टर्ड अकाउंटेंट हो गए, किस प्रकार से टैक्स बचाया जाए, राइटर हो गए, नई नई कहानियाँ लिखना, साइक्लि-, साइकोलॉजिस्ट हो गए कि किस प्रकार की उसके सामने में दुविधा है उन चीज़ों को पहचानना। इन प्रकार की बुद्धि अधिकतर इस व्यक्तियों में देखने को ज़्यादातर मिलती थी। उन्हीं को क्या कहा जाता था, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग वाले या अमूर्त।
और लास्ट और तीसरा बोला था उन्होंने सामाजिक यानी कि सोशल, इंग्लिश में बोल सकते हो आप रिलेट टू सोसाइटी, यानी कि समाज से संबंधित होता था ये। जो इस व्यक्तियों में देखा जाता था ये अधिकतर वो समाज के साथ जोड़कर, समाज के साथ तालमेल बिठाकर चला करते थे। अधिकतर जो देखने को मिलता था ये पॉलिटिशियंस, पॉलिटिशियंस आपने देखे होंगे, वो समाज के साथ अगर कार्य करें तो समाज के साथ लेते हुए चलते हैं। टेलीकॉलर हो गए, कोई दिन भर आपको टेलीकॉल पे बात करते रहते हैं समाज से। काउंसलिंग हो गया, काउंसलर हो गए जो लोगों की दुविधा दूर करते हैं। आपके रिसेप्शनिस्ट हो जाते हैं जो कि रिसेप्शन पे बैठे रहते हैं, आगे आने जाने वाले लोग उनसे पूछते रहते हैं सारी चीज़ें। सेल्समैन्स हो गए, आपके या तो एक्टर्स हो गए, बिजनेसमैन्स हो गए, ये सारे के सारे क्या हैं, वो हैं जो आपके डेली रूटीन में आपके समाज के साथ आपका किसी न किसी तरीके से इनका कांटेक्ट होता रहता है। ओके, तो ये तीन प्रकार की बुद्धि बताई थी थॉर्नडाइक के द्वारा, जिसको बहुकारक सिद्धांत मल्टीफैक्टर थ्योरी का नाम दिया गया था थॉर्नडाइक के द्वारा। नेक्स्ट थ्योरी आ जाती है आपका बुद्धि का संरचनात्मक सिद्धांत, जिसको इंग्लिश में स्ट्रक्चर Theory of intteligence भी कहा जाता है। तो ये किसके द्वारा दिया गया था? तो एक साइकोलॉजिस्ट थे आपके जेपी गिलफर्ड, इनके द्वारा ये दिया गया था। इनके द्वारा कहा गया था जो बुद्धि होती है वो कैसी होती है आपकी, तीन आयामों वाली होती है। मैंने ध्यान रखिएगा, तीन कारकों वाली नहीं बोली, तीन आयामों वाली होती है, मतलब थ्री डी होती है। इनके द्वारा ये कहना था। अगर आपसे पूछा जाए और पूछा भी जा चुका है कि किसके, किस साइकोलॉजिस्ट के द्वारा ये कहा गया था कि बुद्धि होती है तीन आयामों वाली, मतलब थ्री डी होती है, तो वो कहा गया था जेपी गिलफर्ड के द्वारा। जैसे कि आप ये फिगर देख रहे हो, फिगर में आपका साथ साफ मेंशन कर रखा है मैंने कि एक नंबर पर आपकी विषय वस्तु यानी कि कंटेंट लिख रखे हैं, दो नंबर पे आपके संक्रिया यानी कि ऑपरेशन लिख रखा है, और तीन नंबर पे आपका परिमाण या उत्पादक यानी कि प्रोडक्ट लिख रखा है। अगर आप डब्बों की देखो, तीन तरफ से दिख रहा है, थ्री डायमेंशनल हो गया, थ्री डी हो गया, तो वहां से अगर आप फिगर पे लाइनिंग देखो, जो लाइनिंग खींच रखी है, एक नंबर पर जो लाइनिंग है वो कितनी खींच रखी है, पांच। तो वो जो आपका विषय वस्तु होती है, कंटेंट होते हैं, वो कितने प्रकार के होते हैं, पांच प्रकार के। दूसरे नंबर पे देखो जो आपके ऑपरेशनल यानी कि संक्रिया है वो कितनी लाइनें हैं वहां पर, तो छह प्रकार की लाइनें हैं, तो वो क्या होंगे आपके, वो हो गए आपके छह प्रकार के। और तीसरे नंबर पे देखो उत्पादन, वो भी आपके छह प्रकार की लाइनें खींची हुई हैं। तो आप देख सकते हो कंटेंट आपके पांच प्रकार के होते हैं, ऑपरेशन आपके छह प्रकार के और प्रोडक्ट आपके छह प्रकार के। अगर हम तीनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाता है हमारा 180। इसलिए आपका, आपके गिलफर्ड के द्वारा कहा गया था कि बुद्धि जो होती है अर्थात तीन आयामों वाली मतलब थ्री डी होती है और 180 कारक वाली होती है। ध्यान रखिएगा, डायरेक्टली यही पूछा जा चुका है क्वेश्चन में कि गिलफर्ड के द्वारा जो बुद्धि के बताए गए हैं वो कितने आयाम और कितने आपके कारक बताए गए हैं। तो बुद्धि के तीन आयाम थ्री डी बताई गई है और 180 कारक बताए गए हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा कि बुद्धि किस किस तर्क में तो आपका सोचती है, समझती है, तर्क वितर्क करती है। तो विषय वस्तु में कंटेंट में पांच तरीके की कि किस प्रकार से करना है, कैसे करना है, क्या अमूर्त चिंतन या मूर्त चिंतन के रूप में, संक्रिया ऑपरेशन में छह प्रकार का, उत्पादन परिमाण में छह प्रकार का, तीनों को मल्टीप्लाई करोगे तो 180 प्रकार के कारक होते हैं। सिंपली आपको बस इतना ही ध्यान रखना है कि तीन आयामों वाले और 180 कारक इन्होंने बताया गया था। बुद्धि को तीन आयामों वाले बोलने वाले साइकोलॉजिस्ट थे जेपी गिलफर्ड। बुद्धि का संरचनात्मक सिद्धांत यानी कि स्ट्रक्चर Theory of intteligence जो दिया गया था वो जेपी गिलफर्ड के द्वारा दिया गया था। ओके, नेक्स्ट और लास्ट थ्योरी हो जाती है आपकी बुद्धि का त्रितंत्र सिद्धांत, जिसको आप इंग्लिश में ट्रेचिल थ्योरी भी कहते हो। बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है, यहाँ से क्वेश्चंस कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं। ओके, पहला क्वेश्चन किसके द्वारा दिया गया था? तो ये दिया गया था स्टर्नबर्ग के द्वारा। इन्होंने क्या कहा था? तो इन्होंने कहा था कि बुद्धि का कार्य सूचनाओं को संशोधित करना है, अर्थात तर्क करते समय व्यक्ति के मन में क्या है तथा वह सूचनाओं को किस ढंग से संशोधित करता है, यह बुद्धि होती है। मतलब जब भी आप कोई कार्य कर रहे होते हो, किसी चीज़ को सोच रहे होते हो, सूचनाओं को एकत्रित कर रहे होते हो, तो सबसे पहले अपने माइंड को वो वो चीज़ ढूंढते हो माइंड में जो हमने पहले से स्टोर कर रखा होता है। मतलब वो सारी की सारी सूचना एकत्रित करता है जो हम उसके बारे में हमारी वो मदद करे। फॉर एग्जाम्पल हम मैथ कर रहे हैं तो मैथ से रिलेटेड आपका जो सा टॉपिक कर रहे हो वो पूरा का पूरा माइंड में जो सूचनाएं होंगी वो एकत्रित करेगा, एक जगह संशोधित करेगा, ताकि आपको वो सूचना समझने में या फिर करने में आपकी वो मदद कर सके। तो वो जो कार्य करा जाता है, वो संशोधित करने का जो काम होता है, उसी को क्या कहा गया था आपका स्टर्नबर्ग के द्वारा बुद्धि कहा गया था। और स्टर्नबर्ग ने जो बुद्धि बताई थी वो कितने प्रकार की बताई थी? तीन प्रकार की बताई थी। ध्यान रखिएगा, तीन प्रकार की बुद्धि इन्होंने बताई थी। ओके, पहला बोला था इन्होंने संदर्भात्मक उपसिद्धांत, कॉन्ट्रेक्चुअल सब थ्योरी, जिसे आप इंग्लिश में कहते हो। इसमें क्या था? तो इसमें व्यक्ति अपने वातावरण के साथ अनुकूलात्मक समायोजन के लिए स्वयं को इस प्रकार तैयार करता है कि इससे सूचना, संसाधन अथवा क्षमता का सर्वोत्तम उपयोग हो सके। इसे व्यवहारिक बुद्धि भी माना जाता है। पहला क्वेश्चन, व्यवहारिक बुद्धि किसको कहा जाता है? तो कॉन्ट्रेक्चुअल सब थ्योरी जहां पर हो, आपका संदर्भात्मक उपसिद्धांत हो, उसको व्यवहारिक बुद्धि भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि आपकी जो सूचनाओं को संशोधित करने का जो कार्य करा जाता है, आपके जो व्यवहार होते हैं, जो आप डेली प्रतिदिन में आपके जो जीवन में चीजें बीतती हैं, आपने समय में जो आपने करा है, उस सूचनाओं को संशोधित करने में जो आपकी क्षमता उपयोग में होती है, उसी का ही वो प्रयोग करता है। इसलिए हम क्या करेंगे, व्यवहारिक बुद्धि कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपसे मैं पूछूं कि टू टू जा कितना हो जाता है, तो फोर होता है। आप छूटते बोलोगे, सोचोगे नहीं। क्यों? क्योंकि वो आपके व्यवहार में आपको अच्छी तरीके से वो सारी चीजें रट चुकी हैं। तो इसी प्रकार की जो संदर्भ होता है वो व्यवहारिक बुद्धि होती है। यहाँ पर किसी भी चीज को सोचने समझने के लिए आपको ज्यादा टाइम नहीं लगता, क्योंकि वो सारी की सारी चीजें क्या हो जाती हैं आपके अंदर व्यवहार में आ जाती हैं।
फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपसे हिंदी में कुछ पूछूं तो आप तुरंत जवाब दे दोगे, लेकिन अगर आपसे मैं वही चीज़ इंग्लिश में बोलूं कि इंग्लिश में बताओ तो आप थोड़ा सोचोगे, उसको ट्रांसलेट करोगे। क्यों? क्योंकि वो आपके व्यवहार में नहीं है। तो संदर्भात्मक उपसिद्धांत में आपके वो वो सारी चीज़ें आती हैं जो आप अपने वातावरण के अनुकूलात्मक समायोजन के लिए स्वयं को इस प्रकार से तैयार कर लेते हो कि उसके साथ में बिल्कुल ऐसे घुल मिल जाते हो कि आपको ही पता नहीं लग पाता है। ओके, दूसरा है आपका अनुभवजन्य उपसिद्धांत, जिसको आप इंग्लिश में एक्सपेरिमेंटल सब थ्योरी कहते हो। इसमें क्या कहा गया था, तो व्यक्ति अपने अनुभव के द्वारा शीघ्रता से समस्या या परिस्थितियों का समझकर कार्य करता है, इसे सृजनात्मक बुद्धि भी माना जाता है। मतलब कि जो भी आप सूचना को संशोधित करते हो, यानी कि जिस समय आप कर रहे हो उस समय व्यक्ति जो होगा वो अपने अनुभवों का प्रयोग करता है, अपने अनुभव का उपयोग करके नई से नई चीज़ का क्रिएशन करता है, नई से नई चीज़ बनाने की कोशिश करता है। इसलिए इसको क्या कहा जाता है, सृजनात्मक बुद्धि, क्रिएटिव इंटेलिजेंस भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें आप सभी की सभी चीज़ें देखो, कोई चीज़ आप जनन करने के लिए, बनाने के लिए आप अपने अनुभव का निर्माण, अपने अनुभव का जरूर तर्क वितर्क करोगे, उसी के द्वारा आप तो आप किसी नई चीज़ को क्या कर सकते हो, बना सकते हो, क्रिएट कर सकते हो। तो जब भी आप अपने अनुभव के द्वारा अपनी समस्याओं को दूर करने के लिए, अपनी परिस्थिति में नई चीज़ को उत्पन्न करने के लिए उसका प्रयोग करते हो, तो क्या कहलाता है आपका अनुभव जैन उपसिद्धांत या सृजनात्मक बुद्धि मानी जाती है। ओके, नेक्स्ट है आपका आपका घटकीय सिद्धांत, जिसे आप कंपोनेंटल सब थ्योरी भी कहते हो। इसमें क्या होता है, तो किसी भी विषय या समस्या पर विश्लेषणात्मक तथा आलोचनात्मक ढंग से चिंतन करते या करने की क्षमता है, इसी को विश्लेषणात्मक बुद्धि माना जाता है। फॉर एग्जाम्पल काउंसलर या फिर आपका साइकोलॉजिस्ट, जिसके पास अपनी आप समस्या लेकर जाते हो कि किस प्रकार से हम अपनी समस्या को दूर कर सकते हैं, तो वो आपको तर्क वितर्क करके समझाने की कोशिश करता है, विश्लेषण करता है कि आपकी प्रॉब्लम क्या है, किस किस कारण से वो क्रिएट हो रही है, उसके पीछे आपकी आलोचना क्या है, वो सारी की सारी चीजें आपको बताता है। तो आप सूचनाओं को संशोधित करते समय जब व्यक्ति अपने तर्क वितर्क कैसे करना है, किस प्रकार से करना है, कौन सी योजना हमारे काम आएगी, योजना कैसे बनानी है, इस प्रकार की चीजें आपकी सोच आप करते हो, तर्क वितर्क करते हो, सोचते हो, तो वो सारी की सारी चीजें किसमें आपकी शामिल होती है, विश्लेषणात्मक बुद्धि यानी कि घटकीय उपसिद्धांत में आपकी शामिल होती है। तो ये तीन प्रकार की बुद्धि बताई गई थी स्टेनबर्ग के द्वारा। ओके, पहला व्यवहारिक बुद्धि, जिसको संदर्भात्मक उपसिद्धांत भी कहा जाता है, दूसरा संरचनात्मक बुद्धि या फिर अनुभावनात्मक उपसिद्धांत भी कहा जाता है, और तीसरा घटकीय उपसिद्धांत जिसको विश्लेषणात्मक बुद्धि भी कहा जाता है। सब इनके नाम जरूर याद रखिएगा। जैसे संदर्भात्मक उपसिद्धांत को व्यवहारिक बुद्धि कहा जाता है, अनुभवनात्मक सिद्धांत को आपका क्या कहा जाता है, सृजनात्मक बुद्धि, और घटकीय उपसिद्धांत को विश्लेषणात्मक बुद्धि भी कहा जाता है। तो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ये क्या है। ओके, तो इनके उपसिद्धांतों के नाम भी याद रखिएगा और उन बुद्धि को क्या कहा जाता है वो भी ध्यान रखिएगा। ओके, तो ये हो गए आपके पूरे के पूरे सात इंपॉर्टेंट थ्योरी। दो थ्योरीज और है, वो बिल्कुल छोटी छोटी सी थी, माइनर सी थ्योरी थी, हमें वो पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। आज तक अब उस थ्योरीज के कोई क्वेश्चंस पूछा नहीं गया है, ओके, इसलिए उसको पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। सात इंपॉर्टेंट थ्योरी थी, सातों की सातों मैंने आपको पढ़ा दी। अब यहाँ से आपके क्वेश्चंस किस प्रकार के पूछे जाते हैं, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इंपॉर्टेंट तीस से चालीस क्वेश्चन लेके आऊँगा, जहाँ पर अब तक आपके साइकोलॉजिस्ट टर्म में इन सिद्धांतों से रिलेटेड कितने क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, वो सारे के सारे मैं आपको करवाने की कोशिश करूंगा, ताकि आपकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस हो सके। क्योंकि अब तो आपको थ्योरेटिकल पोर्शन का ज्ञान हो चुका है, अब हम करेंगे किसका ज्ञान, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का, कि किस प्रकार के क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं, ओके। और यहाँ पर कई बच्चे परेशान होते रहते हैं कि सर आपकी वीडियोस का नोटिफिकेशन नहीं मिलता। तो डियर, मैंने आप सभी के लिए नीचे टेलीग्राम ग्रुप का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है और साथ ही साथ में व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक दे रखा है, तो आप दोनों में से जाकर किसी भी ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। तो जैसी आपकी कोई नई वीडियो आती है तो मैं वहाँ पर अपडेट कर देता हूँ, वहाँ से आप क्लास को ले सकते हो, या फिर मैंने आपको उसका लिंक जो है वो कमेंट बॉक्स के पहला कमेंट देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का भी है और व्हाट्सएप ग्रुप का भी है, दोनों में से कहीं पर भी जाकर ज्वाइन हो सकते हो, आपकी मर्जी है, ओके, जोन सा आप चलाते हो तो ओके। जो कोई सी भी नई वीडियो डाली जाएगी तो आपको वहाँ अपडेट कर दिया जाएगा और आप वहाँ जाकर क्लास ले लोगे, क्योंकि कई बार यूट्यूब जो होता है वो नोटिफिकेशन सेंड नहीं कर पाता, वो यूट्यूब की प्रॉब्लम है, ओके। तो ये थे आज हमारे इंपॉर्टेंट सात थ्योरी, हमारी थ्योरी कंप्लीट हो चुकी है। नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाकर वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। अगर वीडियो से रिलेटेड किसी भी प्रकार का कोई सुझाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आप सभी का मैसेज जरूर रीड आउट करता हूँ। तो अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ में तो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।